कॉंग्रेस, CAA, NRC और NPR के खिलाफ अल्फ संख्यकों के बीच व्रम फैलाकर जिस तरह से दिश्ट का सम्प्रदाइक माहौल बिगाडने की कोशिश कर रही है उसका एक बड़ा नमुना MP के पूरो सीम दिग्विजय सिंग ने दे दिया दिग्विजय सिंग ने जाकिर नाइक के प्रूपगेंड़ा विडियो को शेयर कर पियम मोदी और अमिस्टा को घेरने की कोशिश की लेकिन इस कोशिश में कॉंग्रेस खुदी उलज कर रह गई दिगविजय सिंग ने जो वीडियो पोस्ट की है उसमें एक श्रक्स ये कहता हुआ दिख रहा है कि पीएम मोदी ने आर्टिकल 370 पर जाकिर नाइक से मदद मागी थी जिस डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत हर हाल में पकड़ने के लिए बेचायन है उसके द्वारा जारी किये गए वीडियो में इन बातों का होना भरोसे के लाइक नहीं है इसी वजह से बीजेपी ने पलटवार करते हुए सवाल किया कि क्या कॉंग्रेस जाकिर नाइक के पक्ष में है क्या सोनिया गांधी और राहुल गांधी जाकिर नाइक का समर्थन करते हैं अब इन सवालों का जबाब तो कॉंग्रेस को देना ही चाहिए बीजेपी प्रोक्ता गौरोव हाटिया ने तीखी प्रतकिरिया व्यक्त की और कहा कि कॉंग्रेस जाकिर नाइक के ट्रस्ट से मदद लेती रही है और कॉंग्रेस के जाकिर नाइक से अच्छे संबंध हैं बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया है कि दिगविजय सिंग जाकिर नाइक को शान्ती का दूत बताते रहे हैं बिजैपी के महा सचिव कैलाश विजैवर ये ने कहा कि दिग विजै सिंग के पास ये खबर कहां से आई? क्या उनके तार जाकिर नाइक से जुड़े हुए है? कुल मिला कर दिगई राजा अपने ही खेल में फस गए हैं लेकिन सवाल है कि कॉंग्रेस जनता को मुर्ख बनाने के लिए ऐसी नीच हरकत कब तक करती रहेगी?